Hi welcome to my friends. तो आज आपके सामने जो वीडियो है ना वो आपका बेसिक टू एडवांस जो मैथ का क्लास है उसमें का आपका थर्टी वन क्लास है। इसके पिछली क्लास मैंने बना चुका हूँ जिसमें आपका बहुत सारे क्षेत्रफल और आयतन से रिलेटेड या जितनी भी बेसिक आपका होता है पूरा इसमें आपका तीस पार्ट बन चुका है। अगर आप देखेंगे तो सारी चीज़ें आपको मिल जानी है, मतलब उसमें ऐसी चीज़ें आपको नहीं बचेंगी जो आपको न मिले, चाहे जोड़ घटाना गुणा भागो दशमलव हो, मल्टीप्लिकेशन हो, डिवीजन हो और आपका एडिशन सब या जोड़ घटाना, मतलब कुछ भी ए टू जेड सारी चीज़ें हैं। आपका लॉग का मान निकालना, मतलब एंटी लॉग निकालना, वर्गमूल घनमूल निकालना, ट्रिक से बेसिक से सभी से एकदम आसान। अगर आप इन प्लेलिस्ट को देख लेंगे तो गणित में आप पक्का तेज हो जाएंगे, ये मेरी गारंटी है, आप जरूर देख लेना। यहाँ पर आज हम समझाएंगे वर्ग और आयत। वर्ग और आयत आपको पता ही होगा कि वर्ग और आयत पर आपको क्षेत्रफल से रिलेटेड आपकी सवालें आती हैं, ठीक। तो हम वर्ग की चर्चा करते हैं, ये वर्ग है आपका, ठीक है, और यहाँ पर आपका आयत है। तो वर्ग और आयत में सबसे पहले वर्ग क्या होता है? वर्ग आपका जो एक ऐसा क्षेत्र घिरा हो जो चारों तरफ से घिरा हो, लेकिन चारों तरफ का जो बॉर्डर हो, ये चारों तरफ की जो भुजा हो वो क्या हो, सेम हो, मतलब वही हो। अगर आपको यहाँ पर ए है, ये भुजा ए है, मतलब इसको मैंने ए मान रहा हूँ, ए ए है और ये बी है और ये सी है, ये आपका डी है, ठीक है। इस तरीके से इसको मैं ए बी सी डी में बड़े लेटर में लिखूँ, ए बी सी और ये आपका डी, ठीक। तो यहाँ पर ये आपका हो गया भुजा। अगर ए से लेकर के बी तक आपका ए मीटर है तो ये भी ए होना चाहिए, ये भी ए होना चाहिए, ये भी ए होना चाहिए। अगर चारों भुजाएं आपकी सेम हो, चारों मेड़ ये बराबर हो, चारों बाउंड्री, चारों सीमाएं आपकी वही उतनी उतनी माप की हो, ए बी की माप, बी सी की माप, सी डी की माप और ए डी की माप बराबर होना चाहिए। अगर बराबर है तो समझ लीजिए कि वो वर्ग है। वो क्षेत्र कौन सा आकार का होगा, वर्गाकार होगा। देखिए कभी-कभी वर्ग आता है, वर्गाकार आता है, तो वर्ग और वर्गाकार में थोड़ा सा डिफरेंस में, ये अगर आपको चित्र कोई दिखा दिया तो आप बोलेंगे वर्ग है, लेकिन अगर बोले कि इसका आकार कैसा है तो वर्गाकार, मतलब जो वर्ग की तरह दिखे, जो इस नियम को फॉलो करे कि चारों भुजाएं उसमें, चारों तरफ उसका जो एक एक भुजा हो, जो एक एक सीमा रेखा हो, ये बराबर हो, एक एक मतलब वही हो, तब आपका वो आकार जो होगा, वो डिजाइन जो बनेगी वो वर्गाकार की होगी। आकार समझ गए, वर्गाकार। सेम ऐसे ही ये होता है आयताकार। तो आयत से बनता है आयताकार। आयत में क्या नियम है कि इसमें भी आप कहीं से भी चलेंगे, अगर आपका ए ए है तो आपको पता है कि इसके बाद आप बी जाएंगे, चाहे जिधर जाइए, ये बी है, ये सी है और ये डी है। लेकिन बात यह है ए और बी की माप हमारी ए है और बी और सी देखिए इस तरीके तो है नहीं, ये छोटा है तो ये बड़ा है, तो अंतर होगा, ए तो हो नहीं सकता, इसका मतलब ये बी हो सकता है। तो मैं इसको ए मानता हूँ अगर, तो ये कि ए मानूंगा बी, अगर ये बी है तो ये भी तो उतना है तो ये भी बी होगा, और ये ए है तो ये भी ए होगा। हमें यही देखने से पता चल रहा है कि आयत में जो सामने सामने की भुजाएं हैं सामने सामने की जो रेखाएं हैं, सामने सामने की जो बाउंड्री है वो बराबर है। तो ऐसी आकृति हो, ऐसा एरिया हो, मतलब ऐसा क्षेत्र हो जो आपका सामने सामने से देखने में बराबर हो लंबाई में, तब आपका वो क्षेत्र आयताकार होगा। कैसा होगा? आयताकार। मतलब कोई आपका खेत हो सकता है आयताकार, कोई खेत आपका वर्गाकार हो सकता है। तो ये आपके ऊपर, मतलब आपको कैसे सवाल मिलेगी उसके ऊपर है, ठीक है। तो यहाँ पर हम आयत की चर्चा कर रहे थे, ओके। तो देखिए हम वर्ग में देखते हैं तो इस ये अगर लंबा है इतना तो इधर चौड़ा माना जाएगा, अगर ये लंबा मान रहे हैं तो ये चौड़ा, मतलब एक तरफ इन दोनों आकृति में एक तरफ लंबाई होगी, एक तरफ चौड़ाई होगी, ठीक है। ध्यान में दीजिएगा, क्षेत्रफल जब हम इसका निकालेंगे कभी भी तो हम सबसे पहले इसमें भुजा देखते हैं। क्या देखते हैं? भुजा। आप बताइए इसमें भुजा क्या है? भुजा को हम ए मान लिए हैं इसमें, देखिए ये भी भुजा, ये भी भुजा, सभी को ए माने हैं। अच्छा ए भुजा है, कितनी भुजा है? भुजा तो हमारी कुल मिलाकर के कितनी भुजा है? भुजा हमारी कुल चार है। कितनी भुजा है? चार। संख्या में भुजा कितनी है? चार भुजा है, ठीक है। और यही चीज़ इसमें भी भुजा चार है। भुजा इसमें कितनी है? चार है। ये भुजा इसमें भी कितनी है? इसमें भुजा ए और बी के रूप में है, लेकिन भुजा कितनी है? चार है। अब अंतर देखिएगा, इसमें भी चार भुजा, इसमें भी चार भुजा, इसमें लेकिन ए भुजा है क्योंकि सभी एक ही तरह है। इसमें ए और बी रूप में है, ए है ये दोनों और बी है ये दोनों, दो रूप में है, ठीक। तो बात क्या है कि भुजा दो रूप में है, तो अच्छा दो रूप में है तो इसका मतलब दो ए है और दो बी है, तो हमें यही पता चला। अब इसमें जो चर्चा होती है, कभी-कभी आपका ये भुजा हो गई, बीच में इसके अगर आ जाता है ऐसे कहीं से, चाहे इधर से आप जाए चाहे इधर से जाए, आपका चाहे जिधर हो, चाहे ये आपका इधर से हो चाहे इधर से हो, इसको आप क्या बोलते हैं? विकर्ण। क्या बोलते हैं इसको? विकर्ण बोलते हैं, ठीक है। ये हो गया विकर्ण, ये हो गया विकर्ण, ये हो गया विकर्ण। बीच की चाहे इधर से भी हो, मतलब विकर्ण होगा, दो विकर्ण होंगे। इसमें कितने विकर्ण आपके बन रहे हैं? दो विकर्ण। वर्ग में जो विकर्ण खींचा जाएगा, जो विकर्ण बनेगा, वो जो ये कोण होगा, इस पे सभी कोण भी होगा, ध्यान दीजिएगा। इसके बीच में आपका 90 90 एंगल का कोण भी होगा, ध्यान दीजिएगा। ये सभी कितने के होंगे? 90 90 का कोण होगा। और इसको जब आधा कर देगा ये, ये जो विकर्ण हो रेखा जाएगी, ये इसको आधा करेगी, आधा करेगी मतलब पैंतालीस पैंतालीस बांटेगी। कितना बांटेगी? पैंतालीस। पूरे चतुर्भुज, ये भी चतुर्भुज है, ये भी चतुर्भुज क्या है? चार जो इसमें भुजाएं हो उसे चतुर्भुज कहते हैं। ये भी चतुर्भुज, ये भी चतुर्भुज, ये सम चतुर्भुज, मतलब इसमें समान है। तो हम उसी तरीके से समझेंगे, इसमें सभी कोने हमारे नब्बे नब्बे हैं और नब्बे को अगर आधा करेंगे तो पैंतालीस पैंतालीस होगा, और चारों कोनों को मिलाएंगे तो तीन सौ साठ होगा, ठीक। एक सामने सामने के एक सौ अस्सी होंगे, ये चतुर्भुज का नियम होता है कि सामने सामने के एक सौ अस्सी और पूरा जोड़ने पर तीन सौ साठ, तो ये रूल हमारा लगना चाहिए। इसमें भी कोई ये नहीं है कि इसमें ये दूसरी तरह है तो इसमें दूसरा, ये भी आपको नाइन्टी एंगल होगा और इसमें भी आपका नाइन्टी एंगल होगा, ठीक है। इसमें भी आपका नाइन्टी एंगल होगा और इसमें भी नाइन्टी, नाइन्टी एंगल को हम समकोण त्रिभुज कहते हैं। नाइन्टी एंगल को हम समकोण त्रिभुज, त्रिभुज की चर्चा पहले कर चुके हैं दो वीडियो में, एकदम पर्सनल देखेंगे। कोण और कोण का वीडियो देखिए, सारे कोण समझ जाएंगे, हंड्रेड परसेंट कभी नहीं भूलेंगे। और त्रिभुज की वीडियो देखें, त्रिभुज आप समझ जाएंगे, चाहे जिस तरीके से त्रिभुज हो, चाहे जो भी त्रिभुज हो, सभी का सूत्र बताएं, सभी के टाइप बताएं, सभी के नियम विशेषताएं सब बताएं। यहाँ पर हम चर्चा कर रहे हैं, भुजा हमने बता दिया, विकर्ण हमने बता दिया। अब कभी कभी आपको सुने होंगे, आपको मिलता है परिमाप। क्या मिलता है आपको? परिमाप मिलता है, ठीक है, परिमाप मिलता है। अच्छा, परिमाप मिलता है, इसमें भी तो फिर परिमाप मिलेगा, इसमें भी आपका परिमाप मिलेगा। परिमाप की हम चर्चा किए थे अगली वीडियो में, पिछली वीडियो में। परिमाप का मतलब होता है पर पर, ऊपर ऊपर, ये ऊपर एक मतलब आवरण, ऊपर ऊपर, पर्यावरण बोला नहीं जाता है, परि पर्यावरण ऊपर, पर्यावरण मतलब ऊपर, मतलब ऊपर ऊपर अगर हम टहल लें, ऊपर ऊपर चल लें, तो वही हमारा जो माप होगा परिमाप होगा। मतलब मैं ए से चला, इसके अंदर नहीं जाऊंगा, इसके बाहर पर मैं ऐसे ऐसे चला, यहाँ पहुँचा बी पर, बी से सी पर, सी पर डी पर, डी से ए पर, यही तो है हमारा परिमाप, इसी को हम पेरीमीटर बोलते हैं, यही हमारा परिमाप है, ठीक है। और, और साइड उसको बोलते हैं, भुजा को आप साइड बोल सकते हैं, ध्यान दीजिएगा। यहाँ पर परिमाप जो है, आप परिमाप अगर लिखेंगे तो परिमाप को आप कैसे मतलब बताएंगे, ये ध्यान देना है। और इसको वर्ग को Square बोलते हैं, इसको rectangle बोल सकते हैं आप, यहाँ पर लिखे नहीं हम, Square, ये rectangle, ठीक, ये हो गया परिमाप में। अच्छा बताइए, परिमाप में आपने यहाँ चला, यहाँ से चला तो ए, ए आप पहुँचे, तो ये केवल आप एक नियम समझिए, ए फिर से यहाँ से पहुँचे तो यहाँ पर भी ए हमें ए कितना, यहाँ से यहाँ कितना है, ए है, यहाँ से यहाँ कितना है, ए है, और यहाँ से यहाँ कितना है, ये भी ए है। ए के यहाँ हो गया, ए के यहाँ, ए के के कुल मिलाकर कितने ए हो गए, चार ए हो गया। कितना ए हो गया, चार ए। सीधी बात में मैं बता रहा हूँ, मैं कोई रूल नहीं लगा रहा हूँ, बस अपना दिमाग इस्तेमाल कीजिए। असलियत में यही दिख रहा है परिमाप में, आप चार भुजाओं पर टहले तो चारों भुजाओं को लेंगे तो चार ए नहीं होगा, मतलब भुजा का इस ये एक को मैंने क्या माना था, भुजा, मतलब फोर गुणा भुजा, इसको आप इस तरीके से भी लिख सकते हैं, फोर गुणा भुजा या भुजा गुणा फोर, तो ये हमारा परिमाप नहीं होगा कि बताइए। अब आप समझ सकते हैं कि कभी बोल दिया गया कि तीस सेंटीमीटर भुजा वाली, तीस सेंटीमीटर भुजा वाले वर्गाकार खेत का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए, परिमाप ज्ञात कीजिए। तीस सेंटीमीटर, तीस, तीस सेंटीमीटर तो होगा नहीं, तीस मीटर भुजा वाले, तीस मीटर मेड़ वाले किसी खेत का परिमाप बताइए। तो परिमाप का मतलब खेत का परिमाप, अच्छा अच्छा तीस मीटर है तो तीस मीटर उधर उधर चारों तरफ तीस मीटर चार बार जोड़ दीजिए तो भी आएगा, या आप चार को से सीधा डायरेक्ट गुणा कर देंगे, हो गया परिमाप। इसमें हम चर्चा करते हैं। अच्छा इसमें देखिए, यहाँ से आपने चला यहाँ पर तो ए आपको मिला, फिर यहाँ से आपने पहुँचा यहाँ पर आपको बी मिला, फिर यहाँ से यहाँ पर आपको ए मिला, यहाँ से यहाँ पहुँचे आपको बी मिला, ए यहाँ पर है, ए यहाँ पर है, एक एक मिला करके दो ए हो गया, प्लस एक बी यहाँ पर है, दोनों मिला करके दो बी हो गया, दो इसमें कॉमन हो रहा है तो हमारा ए प्लस बी बच रहा है, तो इसमें निकाल लिए, तो हमें तो यही मिल रहा है परिमाप, मतलब यही मिल रहा है कि इसमें हमने ए को, ए को लंबाई माना, क्या माना, लंबाई या चौड़ाई, कुछ भी लिख दीजिए, दोनों आप बदल सकते हैं, बी माए चौड़ाई मान। तो यहाँ पर दो हो गया, यहाँ पर आपका एक मतलब मैंने लंबाई और बी को माने चौड़ाई, तो आपका सूत्र ये नहीं हो गया। बताइए क्या दिक्कत है, मैंने तो किनारे किनारे पे चला सारा चीज़ किया, तो ये आपका परिमाप हो गया। अब इसमें हम चलते हैं क्षेत्रफल पर। किस पे चलते हैं, क्षेत्रफल पर। क्षेत्रफल हमारा कैसा होगा ये चर्चा करें। क्षेत्रफल, ठीक, क्षेत्रफल को आप एरिया बोल सकते हैं। अच्छा क्षेत्रफल, और इसमें भी क्षेत्रफल होगा, ठीक, इसमें भी क्षेत्रफल होगा। अच्छा इसमें क्षेत्रफल, अब यार समझेंगे कि क्षेत्रफल कभी आता है कभी आयतन आता है, ये सब हमारी बात नहीं समझ में आता है। क्षेत्रफल मैं बताता हूँ, क्षेत्रफल कभी भी निकालिए तो आप एक तल का निकाला जाता है, एक तल का मतलब एक ही तरफ जहाँ पर टच कर दिए उसी को हम क्षेत्रफल कह देंगे। लेकिन आयतन जो होता है, आयतन आएगा, वो आएगा मतलब वो किसी न किसी जगह एंटर करेगा, इंटर करेगा मतलब ऐसा चीज़ जिसके अंदर जब आपके अंदर कोई भाव ऐसा लगे कि पानी उसके अंदर है, जल उसके अंदर है, मतलब आयतन में आप कोई चीज़ अंदर होगा तो वो आयतन निकालेंगे। लेकिन क्षेत्रफल का मतलब बाहर बाहर निकाला जाता है, चाहे वो गोलाकार हो कैसे भी हो। यहाँ पर मैंने टच किया, ये क्या मेरा अंदर गया, अंदर तो नहीं गया है ना, यहीं पर है ना, तो क्षेत्रफल निकलेगा इसका, इसका आयतन थोड़ी निकलेगा। अगर यही चीज़ है इसमें कोई छिद्र होता, मैं इसको अंदर ऐसे उंगली डाल देता तो छिद्र का जो होता उसको आयतन होता, तो आयतन अंदर से निकलेगा, उसमें कोई वॉल्यूम होता है ना, उसे कोई मतलब एरिया घेरा जाता है। आयतन हमारा चारों छः तरफ से निकलता है, मतलब बंधी हुई चीज़ें निकाली जाती है आयतन। लेकिन क्षेत्रफल जो होता है वो हमारा घिरा हुआ, चारों तरफ से घिरा हुआ, चारों एक तरफ से घिरता है क्षेत्रफल, और जो आयतन होता है वो छः तरफ से घिरता है, दिमाग लगाइएगा। अच्छा चलिए इसमें हम समझ रहे थे क्षेत्रफल मतलब ये बीच वाला पोर्शन, ये पूरा का पूरा एरिया, ठीक, और इसमें भी वही हाल। तो ये पूरा का पूरा अगर हम चल रहे थे क्षेत्रफल तो एक, एक लंबाई आप ले लीजिए, एक चौड़ाई ले लीजिए, हमेशा क्षेत्रफल में आपको ही करना है, मतलब यहाँ पर लंबाई ले लीजिए और गुणा चौड़ाई ले लीजिए। तो सीधी सीधी बात में देख रहे हैं इसमें लंबाई चौड़ाई का कोई मतलब ही नहीं है, मतलब ए हम गुणा ए करेंगे और ए ए का जब गुणा हम करेंगे तो ए Square में होगा, मतलब ए दो बार गुणा करने पर चर की घातें ऊपर बढ़ती हैं, गिनती नहीं है, चर की घातें ऊपर बढ़ती हैं गुणा। ये सारे रूल बेसिक रूल आप सीखेंगे, हमारी इसकी पिछली प्लेलिस्ट देख लेंगे, मतलब इसमें देख लेंगे तब। तो ये हमारा ये होगा। इसका कहने का मतलब यही हुआ कि आपका ये हो गया भुजा, ए हमारा भुजा है तो भुजा का Square हो गया, सूत्र हमारा ये है। <clears throat> लेकिन यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो इसमें हमारा लंबाई करेंगे और गुणे चौड़ाई करेंगे, यही तो करेंगे। अच्छा ठीक, तो लंबाई का हमारा मान इसमें ए है और चौड़ाई का मान हमारा बी है, तो यहाँ पर हमारा गुणा करने पर ए बी हो गया, मतलब हमारा जो सूत्र प्राप्त हुआ लंबाई गुणे चौड़ाई प्राप्त हुआ, सीधा सीधा यही हमारा सूत्र हो गया, ठीक, लंबाई गुणे चौड़ाई। तो ये बात आपको समझ में आ गई होगी कि क्षेत्रफल भी हम कैसे निकालेंगे, क्षेत्रफल हमारा कैसे निकलेगा, वो चीज़ आपको <clears throat> इसमें दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। अब इसमें क्या है कि हम विकर्ण निकालेंगे, इसमें हम क्या निकालेंगे, विकर्ण, ठीक है, इसमें हम विकर्ण निकालेंगे और इसमें भी हम विकर्ण निकालेंगे।
और सभी पर एक सवाल भी लगाएंगे, आपको देखना है अभी, ठीक है। विकर्ण, तो विकर्ण हमारा क्या होगा, विकर्ण देखिए, विकर्ण वो होता है कि जो बीच की रेखा होती है, ठीक है, इसमें बीच की रेखा ये गई है, ठीक है, आपको पता है। जब हम विकर्ण निकालेंगे तो आप इसमें थोड़ा सा दिमाग लगाइए, मैंने त्रिभुज का प्रमेय समझाया है यहाँ पर, तो ये इस तरीके से आपको दिख रहा होगा, दिख रहा है ना। यहाँ पर आपको ये वाली मान निकालना है, ये वाला, ये वाला मान, और यहाँ पर आपका ए है, यहाँ पर भी ए है, आपको पहले से ही पता है, ठीक है। तो यहाँ पर दो ए है, आपको दो ए है, ठीक है। ये अगर हम जब करेंगे, ये वाला ए है और ये भी ए है, दोनों क्या है, ए हैं, और दोनों का हमें क्या करना है, कर्ण निकालना है, तो Square करेंगे, Square करेंगे मतलब हम यहाँ पर देखेंगे ए के ए और ए के ए ए, दोनों को हम समझ करके दिमाग लगा रहे हैं बस, और कुछ भी नहीं, पाइथागोरियन प्रमेय नहीं लग रहा, बस ये समझ रहे हैं कि हमारा जब ये होगा तो ये टू ए होगा, और इधर आपका कर्ण निकलता है, कर्ण का Square होगा तो Square मतलब अंडर रूट होगा। तो हमें यही समझ में आ रहा है इसका अंडर रूट दो गुणा भुजा, दो गुणा भुजा मतलब under root two A, under root two A, ठीक है, ये हमारा हो जाएगा। मतलब ए, ए में अंडर रूट नहीं है, ध्यान दीजिएगा, ए में अंडर रूट नहीं है। क्यों, देखिए इसमें आपका ए Square होगा, इसमें भी ए Square होगा, ओके, और यही हमारा कर्ण तो निकलेगा, कर्ण का सूत्र तो यही होगा, आधार का Square और मुझ, तो दोनों करेंगे इसका Square, Square से अंडर रूट हट जाएगा, लेकिन दो का वर्गमूल नहीं निकलेगा, तो दो का नहीं निकलेगा, ए का निकल जाएगा, इसलिए ये बन जाएगा। ये हम पाइथागोरियन प्रमेय को अब समझा दिए, बस मैं लगा नहीं रहे थे लेकिन बता दिए, अब समझ लिए। कर्ण बराबर क्या होगा, कर्ण का Square लंब का Square प्लस आधार का Square, दोनों को जोड़ लेंगे। ये तो हमारा विकर्ण इसमें का हो गया। इसके बाद जो है हमारा आयत का विकर्ण निकलेगा, किसका विकर्ण निकलेगा, आयत का। और आयत का विकर्ण में हमें कोई बहुत ज़्यादा मतलब समस्या नहीं होगी, क्योंकि देखिए विकर्ण मतलब इसमें भी वही है। ये देखिए इसमें आपने विकर्ण इस तरीके से निकाला था, पर उसमें भी विकर्ण आपका जो है कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, आप विकर्ण उसका भी वैसे निकाल सकते हैं। मतलब आयत का विकर्ण आप क्या करेंगे, अंडर रूट के अंदर देखेंगे तो इसमें आपका लंबाई निकल है, इसमें हमारा ए दोनों था, अभी हमने ये लिखा एक तो लंबाई निकल रही है, एक तो चौड़ाई निकल रही है, इसमें इसमें आपको ए मिला थे, ए एक Square किए थे, इसमें हमारा ए का Square निकलेगा, बी का Square निकलेगा, दो दो बार Square निकलेगा, निकलेगा तो यही आपका ना। तो हम क्या करेंगे, वही चीज़ इसमें भी करने वाले हैं। हम, हमें ये कर्ण निकलेगा, कर्ण बराबर होगा अंडर रूट आधार का Square लंब का Square, आधार ये हो गया तो लंब ये हो गया, मतलब कि हमारा अंडर रूट लगाएंगे, अंडर रूट के अंदर हमें क्या करना होगा, लंब का लंबाई का Square प्लस चौड़ाई का Square, यही तो होगा, यही होगा। और ये हमारा मान लंबाई के Square, लंबाई हमने ए माना है, चौड़ाई को हमने बी माना है, तो अंडर रूट के अंदर आपका क्या हो जाएगा, ए का Square प्लस बी का Square, ओके, तो बस हो गया। और क्या इसमें क्या करना है, ये सारी चीज़ें इसमें हमने बता दिया। एक बार ध्यान दीजिएगा कि सारी चीज़ें में नाइन्टी एंगल होगा, टोटल मान तीन सौ साठ होगा, ये सारी चीज़ें इसमें लगभग बता दी, मुझे ऐसा नहीं लग रहा कोई चीज़ बचा होगा। इस पर सवालें आएंगी। सवालें कैसे आ सकती हैं कि बोला गया तीन सेंटीमीटर भुजा का, तीन सेंटीमीटर, तीन मीटर भुजा का, तीन मीटर भुजा वाले का वर्ग का क्षेत्रफल निकालना है, वर्ग का क्षेत्रफल। तो तीन मीटर भुजा है, क्षेत्रफल तो आपका होता है इसमें भुजा का Square, मतलब तीन का क्या कर देंगे Square, तो हो जाएगा कितना नौ। लेकिन यही चीज़ अगर आयत बोला जाता है, इसमें आयत, तो इसमें होता लंबाई गुणे चौड़ाई, तो इसमें दो भुजा दी जाती, किसकी इतनी लंबाई है, इसकी इतनी चौड़ाई है, ठीक है। इस पर जो हमारा न्यूमेरिकल होते हैं, मतलब जो सवाल होते हैं, उसको हम कभी लगाएंगे, पर आपको हम बेसिक बताना चाहते हैं इसमें आखिर कैसे सारी चीज़ें होती हैं। जो भी हमारा वैल्यू यहाँ पर दी जाएगी उसको रखेंगे, जो नहीं दी जाएगी उसको छोड़ेंगे। तो सवाल तो सवाल होती है, सवाल तो लगाएंगे तो वीडियो बड़ा हो जाएगा, ठीक है। मैं सूत्र को समझाना कि सूत्र आपको याद रहेगा तो लगभग सारी चीज़ें आप निकाल लेंगे। सूत्र कैसे मैंने बनाया, आपके सामने बनाया, कहीं से कुछ भी नहीं लिया, ठीक है। तो बस अब समझिएगा, त्रिकोणमिति का सूत्र बनाना अगर सीखे होंगे तो उसमें हम पाइथागोरियन प्रमेय बताए हैं, बाकी पाइथागोरियन त्रिक भी हमने बताया। यार वीडियो बहुत है, पूरी प्ले लिस्ट आप चैनल को सब्सक्राइब बेल आइकन प्रेस सब कर दीजिएगा जरूर, और सेकंड चैनल के नीचे डिस्क्रिप्शन में उसको भी चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। कोई कुछ भी करता नहीं है, लेकिन रिक्वेस्ट कर रहे हैं, देखते हैं कितने लोग कमेंट करते हैं और सेकंड चैनल को सब्सक्राइब करते हैं। ओके, गुड लक, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।